स्ट्रेस हम लोगों को हो गया। स्ट्रेस होने के बाद हम लोग परेशान हैं उससे, और परेशानी के बाद ये कौन है? परविंदर बेटा अपना वीडियो बंद करो, तभी आवाज़ बढ़िया से आएगी। परविंदर वीडियो बंद करो, ठीक है। स्क्रीन में शेयर करने जा रहा हूँ बालकों आप लोगों के साथ, और आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं कि किस प्रकार आप लोग स्ट्रेस मैनेज कर सकते हैं। stress management हमारे जीवन में हम लोग किस प्रकार कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्या है कि हमें मेडिटेशन की ओर थोड़ा ध्यान देना चाहिए। सांस लेने की कुछ तकनीकें हैं और इन तकनीकों से क्या है कि हम अपने स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि गहरी साँसें लेना, पूरी गहरी और आराम से सांस को लेना, ठीक है। हम आराम से सांस लेते हैं, ठीक है। आप पूरी सांस छोड़िए और उसके जितनी अपने सांस छोड़ सकते हैं, छोड़ने के बाद आपको धीरे धीरे सांस को अंदर लेना है, ठीक है। और बहुत सारी मेडिटेशन की टेक्निक्स हैं जो कि प्रमाण, प्रमाणित हैं कि ये आपके स्ट्रेस को कम करती हैं। आप इनको देख सकते हैं, यूट्यूब पे सीख सकते हैं। इसको अपने जीवन में इस्तेमाल करके अपने स्ट्रेस लेवल को आप लोग कम कर सकते हैं। दूसरा क्या, एक्सरसाइज। एक ही जगह एक ही वातावरण में बैठे रहने से भी क्या होता है, शारीरिक अक्षमता आ जाती है। हम शरीर को हिलाते नहीं हैं, ठीक है। हमारा शरीर पूरे अच्छे तरीके से काम नहीं करता है, तो क्या होता है कि शरीर अच्छे से काम नहीं करेगा तो दिमाग अच्छे से काम नहीं करेगा। ऐसे में स्ट्रेस आ जाता है। एक ही जगह बैठे बैठे रहने से, शरीर को कम हिलाने से मोटापा भी आ जाता है, हाइपरटेंशन हो जाता है, हाई बीपी की प्रॉब्लम हो जाती है। मतलब अगर आप शरीर को नहीं हिलाएँगे तो आपको बहुत सारी मेडिकल प्रॉब्लम्स का सामना करना ही पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद आपको थोड़ा समय क्या है, नेचर में भी गुजारना चाहिए, प्रकृति में थोड़ा समय गुजारना चाहिए। इसलिए हम लोग देखते हैं कि शहरों में पार्क होता है, लोग सुबह सुबह जॉगिंग करने के लिए, दौड़ने के लिए, अपना समय वहाँ पे अच्छे से व्यतीत करने के लिए पार्क में जाते हैं, वहाँ पे जॉगिंग करते हैं, प्राणायाम करते हैं, ठीक है, और बहुत सारी एक्सरसाइज करते हैं, योगा करते हैं, ठीक है। तो इससे भी क्या होता है, उनका जो स्ट्रेस है वो रिलीज़ होता है। गाँव में तो हमारे पार्क इस प्रकार होते नहीं क्योंकि हम प्रकृति के बीच में ही रहते हैं, ठीक है। यूट्यूब पे जाके आप ढूंढ सकते हैं कि पार्क में जाने से क्या फ़ायदा होता है, ठीक है। चंडीगढ़ में चल जाइए, हर आपको 20-50 घर के बाद एक पार्क दिख जाएगा, एक छोटे से एरिया के बाद आपको पार्क दिख जाएगा, ठीक है। यही उसका कारण है स्ट्रेस रिलीज करने का, उसका मकसद है।
अगला आ गया स्लीप वेल, यानी आपको अच्छे से सोना है, अपनी नींद को आपने दबाना नहीं है। आप सोच रहे हैं कि आज आप दो घंटे कम सो लेंगे तो ऐसे दो घंटे कम सोते सोते आपको उसका बाद में भुगतान करना पड़ेगा, आपको कंसंट्रेशन में, मन को एकाग्रचित करने में आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। आपको थकावट रहेगी, आप दिमागी रूप से स्वस्थ नहीं होंगे, एकदम फ्रेश नहीं होंगे, ताज़ा अनुभव नहीं करेंगे, ठीक है। स्लीप वेल का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि हमें आठ घंटे की अपनी नींद को पूरा करना है। स्लीप वेल का मतलब ये भी है कि हमें समय से सोना है। अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी आवश्यकता नहीं है तो हमें क्या करना है, रात को नौ बजे, ज़्यादा से ज़्यादा दस बजे, और इससे पहले अगर सोना चाहते तो आठ बजे सो जाना है। छः से आठ घंटे की नींद पूरी करके हमें उठ भी जाना है। नौ बजे सोने का मतलब ये नहीं है कि आपको अगले दिन सुबह दस बजे उठना है। अगले दिन सुबह पाँच बजे उठ जाइए, छः बजे उठ जाइए, ठीक है। छः से आठ घंटे की अच्छी नींद बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, बहुत आवश्यक है अपने जीवन में स्ट्रेस को कम करने के लिए, अपने बौद्धिक विकास के लिए, जीवन में एक स्मूथ परफॉर्मेंस के लिए, ठीक है। आराम से अगर आप परफॉर्म करना चाहते हैं जीवन में तो उसके लिए भी क्या है, नींद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये आपको क्या करती है, रिचार्ज करती है आपके बॉडी को, आपके दिमाग को ये क्या करती है, रिचार्ज करती है, पुनर्जीवित करती है, ठीक है। कनेक्ट सोशली, अकेले बैठने से, मन में अलग अलग प्रकार की धारणाएं बनाने से आप क्या होंगे, स्ट्रेस में आएंगे। इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, मित्रों के साथ भी थोड़ा समय व्यतीत करना चाहिए, परिवार के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करना चाहिए, अपने रिश्तेदारों के साथ समय व्यतीत करना चाहिए, बजाय इसके कि घर में बैठ के मात्र हम टीवी देखें और सोचें कि हमारा स्ट्रेस कम हो जाएगा। जब तक टीवी देख रहे हैं तब तक तो स्ट्रेस कम रहेगा, लेकिन उसके बाद क्या हो जाएगा, स्ट्रेस दोबारा बढ़ जाएगा। तो आपको क्या करना है, सोशली कनेक्ट करना है अपने आप को, ठीक है। मोबाइल में गेम खेल लेने से आपको, जब तक आप गेम खेलेंगे तब तक आपको स्ट्रेस नहीं रहेगा, आप भूल जाएंगे स्ट्रेस है। लेकिन जब आप मोबाइल की गेम से बाहर आएंगे, आप गेम को बंद करेंगे तो आपको दोबारा स्ट्रेस हो जाएगा। ये बात तो आप लोगों ने अपने जीवन में भी महसूस की होगी, ठीक है ना। तो व्यक्तियों से मिलें बजाय इसके कि गेम से मिलें। इसके बाद जो आप कर सकते हैं, ईट वेल, अच्छे से आपको क्या करना है, खाना खाना है, बेहतर खाना खाना है। आपको बहुत ज़्यादा चाय और कॉफ़ी पी करके अपना स्ट्रेस रिलीव नहीं करना है, ठीक है। उचित खाना खाएं, दूध पिएं, लस्सी पिएं, शराब पी करके, गुटखा खा करके, नशीले पदार्थ खा करके अपने स्ट्रेस को रिलीज़ करने की कोशिश नहीं करनी है। अच्छा खाना खाएं, पौष्टिक खाना खाएं। आमतौर पे हम लोग क्या है, गांव में पौष्टिक खाना ही खाते हैं, ये उन लोगों के लिए भी है जो कि शहरों में रहते हैं, जिनको पिज़्ज़ा खाना है, बर्गर खाना है, चाउमीन खाने हैं, रोज़ इसको खाएँगे, शरीर पे इसका कुप्रभाव पड़ता है। बहुत सारी कोल्ड ड्रिंक पी लेंगे, कोका कोला पी लेंगे। अगर कोका कोला के पीछे आप देखेंगे या किसी भी कोल्ड ड्रिंक के पीछे देखेंगे तो उसके नीचे लिखा होता है कंटेन्स कैफीन। अभी भी आप जा सकते हैं, अगर आपके बॉटल के ऊपर स्टिकर लगा हुआ है तो आप देख सकते हैं कि उस पर लिखा होगा कंटेन्स कैफीन। कैफीन आपके स्ट्रेस को कुछ समय के लिए दबाता है, फिर उसको बढ़ा करके दोबारा प्रस्तुत कर देता है, ठीक है। और उसके बाद आ गया टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा आवश्यक है अगर आपको स्ट्रेस को कंट्रोल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग दोबारा देख सकते हैं कि टाइम मैनेजमेंट आपको बहुत ज़्यादा आवश्यक है। टाइम अगर मैनेज नहीं करेंगे, जो आपके कार्य हैं उनको देखिए, उनको लिखिए, उन, उनमें समय बांट दीजिए। जैसे सोने के लिए छः से आठ घंटे लिख दीजिए, खाने के लिए पूरे दिन भर में खाना है डेढ़ घंटा लिख दीजिए, पढ़ने के लिए छः घंटा दे दीजिए, समर्पित कर दीजिए। अगर समय मैनेज नहीं करेंगे तो आपको बाद में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, ठीक है। सकारात्मक सोच, सकारात्मक सोच लिखा हुआ है, आपको बहुत ज़्यादा आवश्यक है ये। इससे आपकी आत्म प्रेरणा भी बढ़ेगी बढ़ेगी, स्ट्रेस में आपकी कमी आएगी, ठीक है। घबराने से आपका स्ट्रेस बढ़ेगा। आप सकारात्मक सोच रखेंगे तो आपके स्ट्रेस में क्या होगा, कमी आएगी, ठीक है। और ये आजकल के जीवन में हमें बहुत ज़्यादा आवश्यक है, हमें बहुत फ़ायदा देगा ये जो चीज़ लिखी गई है। Organising academic life, no delaying. पढ़ाई को सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मानिए, सबसे ज़्यादा समय पढ़ाई को दीजिए। पढ़ाई के अलावा आप जो काम करना है पढ़ाई में समय देने के बाद कीजिए, ठीक है। ये हमारी कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपको स्ट्रेस से मुक्त करने में मदद करेंगी। समझ में आई बात आप लोगों के? जिसको जिसको बात समझ में आ गई है बताओ भाई, बोलो बालको, इतनी बात आई है समझ में कि नहीं आई है? चैट में लिख के बताएंगे। इसका वीडियो आप लोगों को मैं व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दूंगा, ठीक है बालकों। और वहाँ पे आप लोग इसको आराम से दोबारा सुन सकते हैं, कई बार सुन सकते हैं। वहाँ से अगर समझ में नहीं आता है तो अलग से मुझसे व्हाट्सएप पे भी बात कर सकते हैं, ग्रुप में पूछ सकते हैं, अपने मित्रों के साथ डिस्कस कर सकते हैं, और अलग से हम लोग समय भी लेकर के क्लास लगा सकते हैं जहाँ पे आपके डाउट जो है, आपको जो बात समझ में नहीं आई है उसको हम वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है stress management. अब आपका आज का होमवर्क क्या है ये सुन लीजिए।